अगर आप student है तो आप क्या benefit उठा सकते हैं, आप एक महिला है तो क्या benefit उठा सकते हैं, अगर आप taxpayer है तो क्या benefit उठा सकते हैं, अगर आप पहली बार job करने जा रहे हैं तो आप क्या benefit उठा सकते हैं, अगर आप अपना स्वारोजगार करना चाहते हैं, तो क्या benefit उठा सकते ह इस बार के बजट में फिनांस मिनिस्टर निर्मला सितारमन जी ने सब को तोफा दिया है, यानि कि हर वर्ग को टच करने की कोशिश करी है, वैसे तो लड़ाईयां बहुत सारी देख लेंगे, अभी चैनल पे बहुत सारे चैनल पे अल्ड़ी भी डिस्केशन चल रहा होगा, अब यह लड़ाईयां तो चली रही होंगी न्यू चैनल पे और अगर आप उपन करेंगे तो बहुत सारे लोगों को आपस में लड़ते हुए देखेंगे और आप कन्फ्यूज हो जाएंगे कि आकर उसमें से हमारे फायदे की बात क्या है, तो इस वीडियो में हम यह बात स्थिसर्लन में और बनाने के बाद आपके लिए अलग वीडियोस में लेकिन फिलहाल आहाले आपको सबसे पहले इंकम टेक्स के बारहे में बता क्यों के इंकम टेक्स के वाला है इसके input मिलने वाले हैे शltis और बन्ले मेइन बने एक ब्रहरा है तो आप उपनी रोजगार स तो क्या benefit उठा सकते हैं depois क्थोड का उद्योग घर imagenपने अगे अगर अगर आपदाई कर न oben सपने तो क्या पाएदा इस प्रकार से आपको benefit मिलने वाला है, जी हाँ 7 लाग रुपे तक की सीमा बढ़ा दी गई है, tax slab में पहले जो slab 3-6 लाग का था, वो slab बढ़ा के 3-7 लाग कर दिया गया, और 5% का tax slab बनाया गया, उस slab को आप minimize करके 0 कर सकते हैं, यानि 7 लाग 75 लाजार रुपे तक आपको कोई tax नहीं देना पड़ेगा, और वो कैसे होगा वो भी calculate करते हैं, आपको बताऊंगा बहुत easy तरीके से, इस वीडियो को शुरू करते हैं, basic introduction के साथ की आज के budget में क्या हुआ, सबसे बरा तोफ़ा उनके करेवी नितिश कुमार जी के राजे बिहार को मिला है, बिहार को 69,000 करूर रुपे का तोफ़ा मिला है, और साथ में एपी यानि आंदर प्रदेश को 15,000 करूर रुपे का तोफ़ा मिला है, ये 15,000 करोर रुपे और 69,000 करोर रुपे जो मिले हैं वो मिलेंगे इन राज्यों को अपने राज में इंफ्रास्ट्रॉक्चर डेबलप करने के लिए बिहार एक ऐसा राज्य इसके बारे में हमेसा ही रोना रोया जाता है कि इस स्टेट के पास कुछ भी अपना खुद का इंफ्रस्ट्रॉक्चर नहीं है और इसकी वज़ा से यहां के लोग बाहर जौब करने जाते हैं तो क्या यह 69,000 कर रोपे विहार के विकास में हेल्प करेगा और विहार में नया इंफ्रस्ट्रॉक्चर डेबलप हो पाएगा यह तो समय ही बताएगा लेकिन आब आगे बढ़ते हैं और क्या खास मिला है आज के बजट में इसको मैं फटा-फट आपके लिए बताता हूं तो next सबसे important है mobile पर अगर आप mobile यूज करते हैं mobile सस्ता होने के chance से चोकि mobile के जिओ पार्ट होते हैं वह import कि जाते हैं लिए जाए चाईना ते या पर पर या पर यपान ते या पर देपैन ते या फिर दूसरे किसी ऐसे country से जहां पर टाक्ट जाता देना पड़ता है तो इन इंपोर्टेट आइटम के ऊपर टैक्स कम किया रहे हैं तो उसका डिरेक्ट इमपेक्ट आएगा कॉस्ट आफ दे प्रोडक्शन पर प्रोडक्शन पर असस्ता होगा तो आपको भी सामान सस्ते में मिलेगा इंपोर्टेट चीज है पांच नई स्किम्स लाई गई इन पांच नई स्किम्स में टार्गेट रखा गया है एक करोर युवाओं को अगले पांच वर्ष में पांच नई स्किल्स पर ट्रेनिंग की जाएगा नेक्स्ट इंपोर्टेंट आइटम है तीन लाख करोर का बजट बनायागा है महिलाओं के लिए इस वर कुछ खासतों होने वाला है next investment government करने वाली है solar energy के उपर, solar energy जो की conventional power है, renewable energy है, जिसको आसानी से recreate, regenerate किया सकता है, तो इसमें रोजगार की समभाब नहीं भी बढ़ेंगी, साथ में लोगों को बिजली भी फ्री मिलेगा, इस परकार से government ये प्लाइन कर रही है, कि अगले 5 वर्षों में solar energy के उपर, एक कर solar panel लगेंगे, अब solar panel लगेंगे, तो इससे रोजगार भी उत्वन होगा, और मजे की बात इसने से related है, कि solar panel के ऊपर भी tax कम किया रहे है, solar panel को बनाने में जो charges लगते हैं, जो cost आता है, उसमें reduction होगा, तब को solar panel भी सस्ते में मिले रहा, आज की रिट में solar panels घर पे नहीं ल पार्ट बाकी है, इससे बहले फटा-फट इस चीज़ आपको बतायता हो, और फिर tax को डिटिल में सब जाता हो, so अगला important चीज़ है, agriculture के उपर, government agriculture के लिए 1.52 लाख करोर का budget लेके आ रही है, तो अगर आप किसान है, अगर आप agriculture से टुरे हुए है, तो अपको आपको benefit मि मिलने वाला है, अगर आपको को education loan नहीं मिल पा रहा है, अगर आपको को problem आ रही है, education complete करने में, तो government आपको help करेगी education loan लेने में, every year, परतेक साल अगले 5 वरसों तक, 1 लाख student को 10 लाख रुपे तक का education loan दिलाने में, government help करेगी, higher education करने की, government उसके ब्याज का, जो interest चुकान पड़ता है, loan लेने के बाद, उसके ब्याज का 3% तक government पे कर देगी, अगर education loan माल लीजे, अगर 8% पे आपको मिल रहा है, तो इसका 3% government दे रही है, यानि कि आपको सिफ 5% युखाना पड़ेगा, तो इस तरीके से education loan भी सस्ता हो जाएगा, और easy होगा पढ़ाई को improve करना, next important है, अगर आप युवा है और पहली बाद job करने जा रहे है, अगर आप पहली बाद job कर रहे हैं किसी organization में और आपकी salary एक लाग रुपे से कम है, तो first time EPFO में registered होने के लिए, government of India या EPFO 15,000 रुपे आपको अपनी तरफ से देगा EPFO, तीन installment में आपको मिलेंगे, 5000, 5000, 5000 करके लेकिन 15,000 रुपे government के इंट से मिलेंगे, last अप चलते हैं, tax calculation के बारे में जानने के लिए, उससे ठीक पहले point और तीन करोर आवास बनाए जाएंगे ये 5 साल, जिहां government of India ने तया किया है कि ये 5 साल में गरीवों के लिए, जिनके जो निर्धन है, जिनके पास घर नहीं है, अपने खुद के मकान नहीं है, उनको help करेगी government घर बनाने में सहयोग करेगी और टोटल तीन करोर आवास बनाए जाएंगे, अब चलते हैं पटापट tax के बारे में जान लेते हैं, जिहां tax lab में क्या change हुआ है, old regime में कोई change निवा है, जो change हुआ है, new regime में change हुआ है, new regime में अगर आप जानते हैं पहले से ही, तो आपको पता होगा, 0-3 lakh रुपीज तक कोई tax नहीं था, 3 lakh से लेके 6 lakh तक 5% का tax था, अब इसको change करके 3 lakh से 7 lakh तक कर दिया गया 5%, यानि कि 3 lakh से 7 lakh का range हुआ 4 lakh रुपीज का, 4 lakh का 5% tax होता है 20,000 रुपीज, यानि कि अगर आप कुछ से अगर आपको 20,000 रुपीज का tax लग जाएगा पूरे साल में, आप इस 20,000 रुपीज को आप कैसे 0 कर सकते हैं, वो आपको बता जाता हूँ, income tax के section number 87 a.k. according, अगर आपकी taxable income up to 5 lakhs रुपीज है, तो आप अपना tax माफ करवा सकते हैं, अप to 25,000 रुपीज, तो यहाँ tax तो जो था, वो 50,000 रुपीज तारा, जिसको बढ़ा के 75,000 रुपीज कर दिया गया है, यानि कि अब 7,75,000 रुपे तक आपको कोई tax नहीं लगेगा, आप tax-free, आराम से मस्त जीवन जी सकते हैं, इसके अलावा, अलग-अलग grade में अलग-अलग taxes हैं, टैक्स के लिए मैं अलग सेफ डिटेल वीडियो आपके लिए लेके आऊंगा, फिल्हाल इतना ही समझे कि सार पलाग-पशेकतर रहा रुपे तक कोई tax देने के जरू होते हैं, इस वीडियो को खतम करने से पहले कि important बात आप से बताना चाहूंगा, कि tax एक ऐसी चीज है जिसके बारे में जितना काली है, end-to-end पढ़ा हुआ है, और लोगों की help करते हैं, बैसे लोगों से advice है, बड़ी-बड़ी companies भी है market में और बहुत nominal charges पे 1,000-2,000 रुपे का charge लेके बहुत कुछ help कर देते हैं, मैं किसी को recommend नहीं कर रहा हूं, बस आपको guide कर रहा हूं, कि nominal charges लेके आपकी help कर देते ह अगर कोई CA 12,000 रुपे भी आपसे लेता है, और आपके अगर 20,000-30,000 रुपे बचा देता है, तो दुक्सान कैसे, आप उनसे assistance लीजिए और ITR उसके recording file की जो और अपने पैसे बचाए है, टैक्सी बचाना आपका परम सिध्धा दिकार है, तो आपको ये वीडियो पसंद झाल, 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